Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, एनटीए का एग्जाम किस प्रकार से हो, इसके सिस्टम में कितनी खामियाँ हैं और इनको कैसे सुधारा जा सकता है, इसके लिए मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने एक सेवन सदस्य कमेटी गठित की गई थी, जिसका आप सबको पता है। अभी इस कमेटी ने स्टूडेंट्स, उनके पेरेंट्स और टीचर्स से सजेशन मांगे हैं कि इस एनटीए की जो एग्जाम कंडक्ट करवाने की जो पद्धति है उसको किस प्रकार से इसमें बदलाव किया जाए, यानी कि इसको रिफॉर्म कैसे किया जाए, इसमें क्या-क्या बदलाव किया जाए, कैसे एग्जाम ली जाए, किस प्रकार से एग्जाम की ऑनलाइन होना चाहिए या ऑफलाइन होना चाहिए, ये इस प्रकार के सारे के सारे सजेशन स्टूडेंट से, पेरेंट्स से या फिर टीचर से मांगे गए हैं। तो अगर आप स्टूडेंट्स हैं या उनके पेरेंट्स या टीचर हैं तो ये अगर सजेशन देना चाहते हैं तो आप दे सकते हैं। मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने ट्वीट किया है इसके बारे में और जो ये कमेटी है ये सजेशन ले रही है आपसे, तो ये अच्छा मौका है। आप 27 जून से 7 जुलाई तक अपने सजेशन दे सकते हैं और सजेशन में आपको यही लिखना है जो आपकी राय है कि एनटीए को किस प्रकार से एग्जाम कंडक्ट करवाना चाहिए, क्या-क्या इसके सिस्टम में खामियाँ हैं, क्योंकि आपने अगर आप स्टूडेंट हो तो आपने एग्जाम दे रखा है और एग्जाम में क्या-क्या कमियाँ हैं इससे बेहतर आपसे बेहतर कोई नहीं जानता है। तो आप एनटीए को और एनटीए की जो कमियाँ हैं इसमें इस कमेटी को सजेस्ट कर सकते हैं कि ये ये इसमें सुधार होना चाहिए और ये इसमें कमियाँ हैं, तो आप इसमें पूरा अपना सजेशन लिख सकते हैं। 7 जुलाई इसकी लास्ट डेट है। अभी सजेशन कैसे लिखना है आपको वो मैं आपको बता देता हूं। तो आ, यहाँ पर इसका लिंक दिया गया है, इस लिंक को मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूँगा, वहाँ इस लिंक पर आप क्लिक करके स्पेसिफिक पेज पर जा सकते हैं या फिर आप यहाँ से क्लिक कर सकते हैं। इसमें अगर आप ट्विटर यूज कर रहे हैं तो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के ट्विटर पर ये ट्वीट है, उसमें ये लिंक दिया गया है, इसके लिंक पर आप क्लिक करेंगे तो जैसे ही लिंक पर क्लिक करेंगे इस प्रकार का ऑप्शन इसमें आ जाएगा। यहाँ पर तो इसमें स्टार्ट डेट लिखी है, लास्ट डेट लिखी है, तो यहाँ क्लिक here to submit पर आपको क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर लॉगिन करना है, या तो आप अपने मोबाइल नंबर यहाँ ड्रॉप कर दीजिए या यहाँ पर ईमेल आईडी और पासवर्ड डाल करके आप लॉगिन कर सकते हैं। यहाँ पर अगर आप यहाँ ईमेल आईडी डाल करके लॉगिन विथ ओटीपी पर क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल पर ओटीपी आएगा, इस ओटीपी को यहाँ ड्रॉप करना है और फिर सबमिट पर क्लिक करना है। तो जैसे ही सबमिट पर क्लिक करेंगे ये फॉर्म ओपन हो जाएगा। यहाँ आपका नेम आपने जो पहले दे रखा है registration करते समय वो आ जाएगा, मोबाइल नंबर आ जाएगा, ईमेल आईडी आप डालना चाहिए तो डाल सकते हैं, ये ऑप्शनल है। अदरवाइज अपना स्टेट सेलेक्ट कर लें, डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लें, कैटेगरी सेलेक्ट कर लें। यहाँ पर कैटेगरी में आप स्टूडेंट भी सिलेक्ट कर सकते हैं, टीचर, पेरेंट्स जो भी है वो कैटेगरी सिलेक्ट कर लें। और यहाँ पर आपको अपने सजेशन और आइडियाज लिखने हैं इस बॉक्स में, आपके क्या क्या सजेशन है, एग्जाम ऑनलाइन मोड पे होना चाहिए या ऑफलाइन मोड पर ही होना चाहिए, एग्जाम साल में एक बार होना चाहिए, दो बार होना चाहिए, ये सजेशन आप यहाँ लिख सकते हैं। क्या क्या एनटीए में कमियां हैं वो यहाँ पर इनको दूर करने के लिए क्या क्या उपाय करने चाहिए वो लिख सकते हैं। यहाँ पर लास्ट में I have वाले चेक बॉक्स पर चेक करेंगे और इस पर सबमिट पर क्लिक कर देंगे तो आपका ये सजेशन है वो सबमिट हो जाएगा और लास्ट में लिखा आ जाएगा कि थैंक यू फॉर सजेशन. तो इस प्रकार से आप ये सबमिट कर सकते हैं, अपने आइडियाज दे सकते हैं। और आप इसमें थोड़ा सा यहाँ जैसे काफी लोग ये सोचते हैं कि इसके करने से कुछ नहीं होता है, लेकिन इसमें आपका जा भी क्या रहा है, हो सकता है आपने जो आइडिया दिया हो उस पर अमल किया जाए। तो यहाँ आपने पॉजिटिव रह करके इसका आपने ये सजेशन देना है, क्योंकि इसमें आपका कुछ भी नहीं जा रहा है, आपको अपने आइडियाज वगैरह टाइप करके भेजने हैं कमेटी को। तो ये जानकारी थी, ये एक अच्छा कदम है और आपके सजेशन हो सकता है मान लिए जाएं, और जब सजेशन मान लिए जाएंगे और आपके अच्छे आइडियाज होंगे तो इसमें एनटीए की जो एग्जाम में गड़बड़ी हो, हो रही है उनको सुधारा जा सकता है। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ में नए वीडियो में, फिर से आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए जय हिंद।